नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Govt Jobs UP के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप में से कई सारे आ, लोगों ने हाई कोर्ट की जूनियर असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर की भर्ती जो 2014 में हुई थी उसके बारे में प्रश्न पूछे थे, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि स्टेनोग्राफर की ही दोबारा टाइपिंग के ऑर्डर किए हैं हाई कोर्ट ने, बल्कि ऐसा नहीं है। उस ऑर्डर को पुनः पढ़ने पर ये साफ पता चल रहा है कि दोनों ही भर्तियों के लिए दो दोबारा टाइपिंग के ऑर्डर जो है वो जारी किए गए हैं। और वो इसलिए भी जारी किए गए हैं क्योंकि दोनों ही भर्तियाँ जो है सेम सेम टाइमलाइन पे चल रही थी। मतलब सेम टाइमलाइन का मतलब जैसे सेम टाइम ही एडमिट कार्ड जारी किया गया था दोनों का, और मुद्दा यही था, और दोनों में ही पाँच छः दिन पहले ही बताया गया था। दोनों के एडमिट कार्ड्स और साथ में जारी किए गए थे, और दोनों की टाइपिंग भी साथ ही में हुई थी, क्योंकि टीसीएस ही पूरी परीक्षा को, दोनों ही परीक्षाओं को करा रही थी, जूनियर असिस्टेंट, पेड अप्रेंटिस और स्टेनोग्राफर। इस पूरी परीक्षा को क्योंकि टीसीएस ही करा रही थी तो पाँच दिन पहले ही एडमिट कार्ड जारी करके बताया गया था कि मंगल पे टाइपिंग होगी। अब 2014-15 में मंगल और यूनिकोड फॉन्ट इतना ज़्यादा प्रचलन नहीं था, कुछ ही लोग सीख रहे थे। तो जो लोग थोड़ा बहुत हल्का फुल्का भी जिन्होंने टाइपिंग कर लिया था उनका सिलेक्शन हो गया था। बल्कि सिलेक्शन के बाद जब फाइनल रिज़ल्ट आया तो जब उसमें देखा गया कि किसी किसी अभ्यर्थी का सिलेक्शन ऐसे ऐसे लोगों का हो गया जिनके ज़ीरो नंबर थे, शून्य अंक थे, उनका भी सिलेक्शन हो गया था। तब ये सब जो है कोर्ट के जरिए और कई सारी पिटिशनर्स पिटीशन पढ़ने लग गई। कुछ लोगों ने पहले ही पिटीशन डाल दी थी, याचिका दाखिल कर दी थी। कुछ लोगों ने रिजल्ट देखने के बाद कि इसमें तो कुछ ना कुछ तो गलती ज़रूर हुई है कि ज़ीरो नंबर भी टाइपिंग हुआ है, उसको भी सिलेक्शन मतलब सिलेक्ट कर लिया गया है, ज़ीरो वालों को भी सिलेक्ट कर लिया गया है। कई कई लोगों को कुछ ऐसे भी पता चले थे जिनके नेगेटिव नंबर, मतलब कुछ उन्होंने, मतलब इसका साफ पता चलता है कि उन्होंने टाइप कुछ नहीं किया हिंदी में, तब भी उनका सिलेक्शन हो गया था। खैर ये तो बात की बात है, लेकिन हाई कोर्ट की खुद की भर्ती उनको चयनित नहीं करना चाहिए था। ऐसी क्या जल्दी थी? अगर टीसीएस ने चयनित करके दे भी दिया था तो उनको नहीं उनको चयनित करना चाहिए था। अब आप पाँच साल छः साल बाद कह रहे हो कि वो भर्ती अवैध है, लोग लोगों की शादी हो गई है, लोग प्रमोशन हो गया है, किसी ने प्लॉट ले लिया है, किसी ने घर ले लिया है, किसी ने लोन ले लिया है, कई सारी चीज़ें हैं, किसी को अपनी बहन की शादी करानी थी वो करा दिया है लोन लेके। मतलब समझ में नहीं आता है कि न्याय प्रक्रिया कैसे क्या है, क्या है, उस पर टीका टिप्पणी करना। लेकिन ये चीज़ गलत है। ये जो चयनित हैं वो उस बारे में आ, अपील कर रहे हैं आगे डबल बेंच में, और जो भी चीज़ें होती हैं, जैसे भी जो भी प्रक्रिया होती है, और उनको इंसाफ मिलेगा, उनको छेड़छाड़ नहीं किया जाएगा। बाकी हाँ, आप जैसा हो समायोजित करें या जैसे करें, भाई वो जैसे करना है वो हाई कोर्ट का काम है, वो जैसा दिशा निर्देश होगा वैसा किया जाएगा। लेकिन ये जो डिसीजन है ये ठीक नहीं है, मतलब ये सही नहीं है कि अगर आपको उस समय नहीं उनको चयनित करना था तो आप ना करते चयनित, आपने ज़ीरो नंबर वालों को क्यों चयनित किया? और ठीक है, अगर आप हटा रहे हैं तो ठीक है, सबको एक बराबर का मौका दीजिए, पाँच महीने का आपने टाइम दिए, ठीक है, वो टाइपिंग करके दोबारा चयनित हो जाएंगे। लेकिन अब कई सारी चीज़ें गड़बड़ होती हैं, कई सारी चीज़ें ऊपर नीचे हो जाती हैं, अब देखने वाली बात रहेगी कैसे क्या होगा। फ़िलहाल दोनों के लिए दोबारा टाइपिंग होगी।
दो हज़ार तीन सौ इकतालीस पद कनिष्ठ सहायक के थे और स्टेनो के भी ऐसे कुछ पद थे, तीन चार सौ पद थे, तो दोनों के लिए दोबारा टाइपिंग होगी। ऑर्डर में भी साफ साफ जिक्र है, मैं आपको दिखा देता हूँ ऑर्डर में भी। तो ये जजमेंट का, उस रिट का two nine six five six six five दो हज़ार पंद्रह जो रिट है उसका लास्ट है। तो इसमें देखिए, it is worth reiterating that the stenographers and clerks, इसमें दोनों की देखिए बात हो रही है। अब आप देख लीजिए, स्टेनोग्राफर की भी बात हो रही है और क्लर्क्स की भी बात हो रही है। Stenographers and clerks posted in district judgeship perform important work, फलाना फलाना, मतलब दोनों immediate requirement of stenographers and persons for clerical cadre, मतलब दोनों लोगों की बात हो रही है। In fact, in the facts of the case, therefore, this court is of the opinion that ends of justice would be met if the respondents are ready to conduct stage 2 and 3 of the recruitment process afresh as applicable by all candidates who have qualified stage 1 of the two recruitments. देख लीजिए, अब कुछ लोग पूछ रहे हैं कि जिन्होंने टाइपिंग दिया था कि खाली उन्हीं को मौका मिलेगा, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। <coughs> Sorry, all candidates who have qualified stage one, जिन्होंने भी रिटन एग्जाम क्वालिफाइड किया था उन सभी को टाइपिंग और स्टेनोग्राफी जिसमें भी आप उनका होगा उनको मौका मिलेगा। और दोनों का इसलिए क्योंकि देखिए यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है who have qualified of the two recruitments, two recruitments वही एक जूनियर असिस्टेंट वाला एक स्टेनो वाला, ऑफ द टू रिक्रूटमेंट्स, ठीक है। तो ये अब आपको पता चल गया है कि दोनों ही रिक्रूटमेंट में, मुझे लगा था कि केवल स्टेनो, क्योंकि ऊपर जो मेंशन है वो केवल स्टेनोग्राफर का मेंशन था, लेकिन दोनों ही रिक्रूटमेंट को जिन्होंने ये आप पढ़ लीजिए आपको सब समझ में आ जाएगा। Respondents are directed to conduct stage 2 and 3 of the recruitment process afresh as applicable by subjecting all candidates who have qualified stage 1 and stage 1 of the two recruitments and have participated in stage 2 and 3 as applicable to appear in it. ठीक है, अब इसमें ये चीज़ है कि जो टाइपिंग में अपीयर हुए थे कि खाली उन्हीं को बुलाना है, जो रिटन एग्जाम में पास थे क्या उन सभी को बुलाना है, तो ये देखने वाली बात रहेगी क्योंकि इसमें लिखा भी हुआ है कि जो all candidates who have qualified stage 1 and have participated in stage 2 and 3 as applicable. Typing तो उसमें तो सेकंड स्टेज था जूनियर असिस्टेंट वाले में, स्टेनोग्राफर में भी स्टेनोग्राफी और टाइपिंग ही स्टेज है, स्टेज थ्री तो पता नहीं कौन सा था क्या था। तो अब देखने वाली बात रहेगी, मुझे लग रहा है कि सभी को बुलाया जाएगा, लेकिन हो सकता है कि जो सिर्फ टाइपिंग में आए हों, टाइपिंग में प्रेजेंट रहे हों या स्टेनोग्राफी टेस्ट में प्रेजेंट रहे हों उनको ही। लेकिन कई कैंडिडेट्स ये भी बताते हैं कि वो टाइपिंग देने गए थे, स्टेनोग्राफी देने गए थे, तब भी उनको एबसेंट बता दिया गया है लिस्ट में। तो अब ये तो कैसे क्या इसको डिस्क मतलब कैसे इसको करेगा कोर्ट, ये तो वही बता सकते हैं। खैर अभी तक की सूचना तो फिलहाल यही आप लोगों को बतानी थी। आगे कुछ भी इसमें अपील होगी डबल बेंच में जो भी होगी तो वो आपको समय पर बता दिया जाएगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। जो 2014 भर्ती वाले ये ALLAHABAD HIGHCOURT वाले हैं उनको तो वीडियो ज़रूर पहुंचा दीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद।